सचिन बोल रहे हैं I am not able to connect with my cards. देखिए, बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम कार्ड की रीडिंग कर रहे होते हैं तो हमें जो है, जो हम इंटरप्रिटेशन जो हम बहुत बार एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं वो इंटरप्रिटेशंस नहीं घट रही होती है, जिसकी वजह से हमें लगता है कि हम कार्ड्स के साथ जो है कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। समझने की बात है थोड़ी सी, सारा कुछ कहीं ना कहीं आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपकी मनोस्थिति क्या है, आपके भीतर क्या चल रहा है। कार्ड्स वहां पे सिर्फ एक मीडियम की तरह है। कार्ड्स जो है वो सिंपली आपकी स्थिति बता रहे हैं, आप जो है सिर्फ एक मीडियम की तरह है। आपका मीडियम कितना क्लियर है, कितना जो है उसमें क्लैरिटी है, उस हिसाब से जो है वो कार्ड्स जो है आपको बता पाएंगे। अगर आप किसी और के लिए पूछते हैं, जैसे कि अगर किसी और को अगर आप हेल्प कर रहे हैं रीडिंग करने के लिए, और रीडिंग करते हुए और भीतर से जो है आप बहुत दुखी हो रखे हैं, और लेकिन दूसरे को आप गाइडेंस दे रहे हैं कि वो कैसे सुखी रहे। अब यहाँ पे एक विरोधाभास जो है जो घट जाता है, एक बिल्कुल एक उल्टी बात हो जाती है कि हम दूसरे को जो है हम उसको सुख का रास्ता बताना चाहते हैं, लेकिन खुद जो है हमारी ज़िंदगी में जो है दुख है। अगर हमारी ज़िंदगी में दुख है ऑलरेडी, तो आप मान के चलिए आप दूसरे को जो है सुख का रास्ता नहीं बता पाएंगे। इसलिए टैरो के फील्ड के अं-, के अंदर आने से पहले, किसी दूसरे का टैरो शुरू करने से पहले, वो एक बहुत एक इम्पॉर्टेंट बात हो जाती है कि आप अपने भीतर क्या सुखी हैं? क्या आपकी एक ऐसी स्थिति बन चुकी है कि कि आप अपने आनंद को बांट सकें, कि आप अपने सुख को जो है शेयर कर सकें? क्योंकि कार्ड्स जो हैं वो कहीं ना कहीं सेकेंडरी हैं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके भीतर क्या घटता है, कि आप अपने भीतर जो है किस स्टेट में है। क्योंकि टैरो का सारा पर्पस ये है कि हम दूसरे को जो है एक तरह की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, हम दूसरे को हेल्प कर रहे हैं, हम दूसरे को गाइड करने करना चाहते हैं। लेकिन अगर हमारे खुद के जीवन में जो है प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज हैं, तो दूसरे को कैसे हेल्प करेंगे? तो वहां पे ना सबसे पहली बात इसलिए टैरो के लिए जो है ना एक कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है हमारी कि अगर हम किसी को हेल्प करने वाले हैं तो सबसे पहले हम अपनी खुद की मदद कर लें, हम खुद की हेल्प कर लें।
और मैं आपको अपने अनुभव से बता सकता हूँ, अगर आपके जीवन में सुख घटा है तो आप दूसरे को भी जो है सुख जो है बांट पाएंगे, उसका इशारा कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके जीवन में जो है दुख है तो आप हजार बातें करें सुख सुखी होने की, वो बात नहीं बन पाएगी। वहां पे जो है आप कार्ड्स जो हैं आपको जो बताएंगे वो आपकी ही स्थिति बताएंगे। अगर हमें कार्ड्स के थ्रू जो है किसी की रीडिंग करनी है तो उसका सही तरीका यही है कि आप बिल्कुल न्यूट्रल हो जाएं, बीच में आप बिल्कुल भी आपकी एनर्जी ना हो। तो आप जितने न्यूट्रल हो जाते हैं उतना जो है दूसरे की हेल्प हो जाती है, क्योंकि आपके थ्रू जो है डिवाइन मैसेजेस जो हैं फिर वो आ सकते हैं। क्योंकि अगर आप न्यूट्रल नहीं हैं तो फिर आपकी आपकी एनर्जी उसमें मिक्स हो जाएगी, आपकी जो है उसमें मिलावट आ जाएगी, उसमें जो है जो डिवाइन का जो मैसेज है, जो प्योर मैसेज है, उसके अंदर जो है एडल्ट्रेशन हो जाएगी। सो, बहुत इंपॉर्टेंट है जब सचिन आप पूछते हो I am not able to connect with my cards, connect आप तभी कर पाओगे ठीक से, दूसरे की तभी आप हेल्प कर पाओगे जब आप अपने अंदर बिल्कुल क्लैरिटी रखोगे और भीतर एक एक ऑप्टिमम स्टेट में होगे, बहुत एक सुखी स्टेट में होगे। बल्कि ये मेरा सजेशन है सभी लोगों के लिए जो भी टैरो करना चाहते हैं या फिर किसी की हेल्प करना चाहते हैं, कि आप सेशन ही दूसरे का तभी लीजिए जब आप जो है अंदर से अच्छा महसूस करते हो, जब आप खुश हो। जब आप दुखी हो तो अपना कमरा बंद करके जो है चुपचाप बैठ जाए, अपने इश्यूज को जो है पहले रिजॉल्व करें, अपने दुख को जो है पहले देखें, उससे गुजरें, और जब आपके अंदर भीतर सुख की स्थिति हो तो उसके बाद फिर दूसरे को देखना है। एक बुद्ध की कहानी छोटी सी है जो मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे। एक माँ जो है अपने बच्चे को बुद्ध के पास लेके आती थी और वो बोलती थी कि भगवान इसको ना गुड़ खाने की बहुत आदत है और मैं बहुत परेशान हूँ, ये सारा दिन गुड़ खाता रहता है, इसका पेट भी खराब रहता है इसके कारण। तो आप जो हैं गुरु हैं, अगर आप इसको बोलेंगे तो ये छोड़ देगा, मुझे पता है। आप बस एक बार इसको बोल देंगे कि गुड़ छोड़ दो तो ये छोड़ देगा, मुझे पता है। तो भगवान बुद्ध ने कहा कि ठीक है मैं बोल दूंगा, तू एक काम कर, परसों आइयो इसको लेकर। तो जो उसकी माँ थी बच्चे की, वो थोड़ी सी हैरान हुई कि छोटी सी एक सेंटेंस ही तो बोलना है कि गुड़ मत खाओ। लेकिन खैर गुरु ने बोला था तो वो मान गए। वो परसों आए, परसों आए, उन्होंने बोला कि अब तो आप इसको बोल दीजिए कि गुड़ मत खाए। फिर जो है दोबारा से जो है भगवान बुद्ध ने बोला नहीं अभी दो दिन और लगेंगे। तो थोड़ा सा फिर उनको स्ट्रेंज लगा उसकी माँ को कि दो दिन और लगेंगे, सिर्फ एक एक सेंटेंस बोलने में दो दिन और लगेंगे। तो खैर उन्होंने कहा ठीक है आप कहते हैं तो कोई बात नहीं। तो दो दिन के बाद जब वो दोबारा आए तो उसके बाद भगवान बुद्ध ने को उन्होंने उन्होंने बोला कि अब तो आप बोल दीजिए। तो भगवान बुद्ध ने उस बच्चे की तरफ देख के बोला बेटा गुड़ इतना मत खाया करो। तो माँ भी हैरान हुई कि एक सेंटेंस बोलने में आपने पांच दिन लगा दिए, ये क्या चक्कर है। तो भगवान बुद्ध ने कहा कि मैं इसलिए नहीं बोल पाया क्योंकि मैं खुद गुड़ खाता हूँ, तो जब तक मैं नहीं छोड़ पा रहा तब तक मैं दूसरे को कैसे बोलूंगा। इसलिए अगर आपने किसी को सुख बांटना है ना तो अपने भीतर जो है जीवन में सुख ले आना, तब दूसरे को सुख जो है कुछ कहना नहीं पड़ेगा, कुछ करना नहीं पड़ेगा, दूसरे को सुख पहुंच जाएगा, दूसरे की हेल्प हो जाएगी और फिर आप सही ढंग से जो है कार्ड्स के साथ कनेक्ट भी कर पाओगे।